नमस्कार, मैं हूं साक्षी सिंह और आप देख रहे हैं Arealnews. कंगना रनौत के रियलिटी शो लॉकअप को लेकर जबरदस्त बज बना हुआ है। शो फिनाले की ओर बढ़ रहा है। आपको बता दें कि शो में कई खिलाड़ी आए और गए, लेकिन कुछ दमदार खिलाड़ी हैं जिन्हें शो को ऊंचाइयों पर ले जाने का क्रेडिट दिया जा सकता है। इन खिलाड़ियों ने कंट्रोवर्सी क्रिएट करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। अपने गेम से हंसाना हो, रुलाना हो या सीक्रेट बताकर शॉक्ड करना हो। आपको बता दें कि लॉकअप के इन खिलाड़ियों ने हर मौके पर ऑडियंस को एंटरटेन किया है। इस रिपोर्ट में बात करेंगे लॉकअप के उन दमदार कैदियों की जिन्हें Big Boss 15 में फैंस बतौर खिलाड़ी देखना पसंद करेंगे। आपको बता दें कि लॉकअप के खिलाड़ी सलमान खान के शो की टीआरपी बढ़ाने में अहम रोल निभा सकते हैं। तो जानते हैं उन कैदियों के बारे में जो सलमान खान के शो में चार चांद लगा सकते हैं, साथ ही रियलिटी शो को ढेर सारा कंटेंट दे सकते हैं। इसी के साथ आपको बता दें कि Poonam Pandey हाल फिलहाल में लॉकअप से एविक्ट हुई हैं। आपको बता दें कि एविक्शन के बाद Poonam Pandey ने Big Boss 15 में जाने की इच्छा जताई है। पूनम ने लॉकअप में टॉपलेस होने जैसे बड़े वादे किए, ओपन एरिया में नहाया भी। इसी के साथ Poonam Pandey के बीबी 15 यानी Big Boss 15 में आने से शो में ग्लैमर का तड़का लगना तो तय है, क्योंकि लॉकअप में तो पूनम अपनी ब्यूटी और ग्लैमर प्लांट नहीं कर पाई। कई दफ़ा पूनम के बिग बॉस में जाने की खबर आई है, पर हर बार ये खबरें अफवाह साबित हुई हैं। लेकिन इस बार तो मौका भी है और दस्तूर भी। देखना होगा मेकर्स पूनम को सलमान खान के शो में कितनी जगह देते हैं। आज की खास खबर में बस इतना ही। देश दुनिया से जुड़ी खबरों के लिए देखते रहिए Arealnews. धन्यवाद।